हेलो फ्रेंड, मैं Monika Marwaha आप सबका स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी और हेल्दी वेजिटेबल पुलाव लेकर आई हूँ, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। कई बार हमारा रोटी सब्जी खाने का मन नहीं करता तो हम सब सब्जियों को मिलाकर एक हेल्दी सा पुलाव बना सकते हैं, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। चलो देर ना करते हुए अब हम बनाते हैं वेजिटेबल पुलाव। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हेल्दी और इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर मैंने एक बाउल के अंदर दो गिलास के करीब चावल ले लिए हैं। इसको अच्छे से धोकर हम पानी के अंदर डुबोकर छोड़ देंगे। 30 मिनट के लिए हमने इसको डुबोकर छोड़ देना है। अब 30 मिनट हो चुके हैं, मैंने इसका पानी निकाल दिया है। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई के अंदर मैंने तेल डाल दिया है। इसके अंदर मैं एक चम्मच के करीब जीरा डाल दूँगी। इस जीरे को हमने तब तक भूनना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। अब इसका कलर चेंज हो गया है। मैं इसके अंदर दो तेज पत्ते डाल दूँगी। साथ ही मैं इसके अंदर दो हरी इलायची डाल दूँगी और इसी के साथ मैं दो दालचीनी के टुकड़े डाल दूँगी। और मैंने यहाँ पर चार सूखी लाल मिर्चें ले ली हैं, वो भी डाल दी हैं। दस से बारह मैं काली मिर्चें डाल दूँगी और तीन से चार लौंग डाल दूँगी। इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। हम इन मसालों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे कि इनमें से अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो जाए। साथ ही मैं इसके अंदर दस से बारह काजू डाल दूँगी। इसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इन काजू को हमने थोड़ा सा कलर चेंज होने तक फ्राई करना है। साथ ही मैं इसके अंदर दो Medium Size के प्याज लिए हैं मैंने यहाँ पर, वो भी डाल दूँगी और इसको भी हम अच्छे से थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। इनको हमने अच्छे से फ्राई कर लेना है कि इनमें से अच्छी सी एक खुशबू आनी शुरू हो जाए। साथ ही मैं इसके अंदर दो हरी मिर्चें डाल दूँगी। इसको मैंने बीच में से काट लिया है और इसको भी हम इसके अंदर ही चला लेंगे। इन सबको हमने अच्छे से मिक्स करना है। एक चम्मच के करीब मैं लहसुन अदरक का पेस्ट ले लूँगी। इसको भी मैं इसी के अंदर मिक्स कर लूँगी। एक कटोरी के करीब मैंने यहाँ पर गाजर ले ली है। इसको भी इसी मसालों के अंदर ही मैं डाल दूँगी और थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक हम इसको पका लेंगे। एक कटोरी के करीब ही मैं इसके अंदर फूल गोभी डाल दूँगी। इसको भी हमने इसके अंदर ही मिक्स कर देना है और अच्छे से थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पका लेना है। इसी के साथ मैं एक कटोरी के करीब हरे मटर ले लूँगी। इसको भी मैं इसी के अंदर ही डाल दूँगी। इन सब्जियों को हमने सॉफ्ट होने तक पका लेना है। इसी के साथ ही मैं एक कटोरी के करीब टमाटर लिए हैं मैंने यहाँ पर, वो भी मैं इसी के अंदर ही डाल दूँगी। टमाटर में अपना मॉइस्चर होता है, इसी मॉइस्चर में सारी सब्जियाँ पक जाएंगी। इसी के साथ ही मैंने यहाँ पर एक कटोरी के करीब आलू ले लिए हैं, उसको भी मैं इसी के अंदर ही डाल दूँगी। साथ ही मैंने यहाँ पर एक कटोरी के करीब ही मैंने सोयाबीन की बड़ी ले ली है। इसको पहले मैंने पानी में भिगो दिया है और इसका पानी मैंने निकाल दिया है। इन सब सब्जियों को हमने थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पका लेना है। इसके ऊपर मैं अब तो ढक्कन लगा दूँगी और इसको हमने थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। पाँच मिनट के लिए हम इन सब्जियों को थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, ये सब्जियां थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी हैं। इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सब्जियों को हम अच्छे से चला लेंगे।
इसी के साथ ही मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूँगी। इसको हम अच्छे से इन सब्जियों में मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैंने आधी चम्मच के करीब लाल मिर्च ले ली है, वो भी मैं इसी के अंदर ही डाल दूँगी। और एक चम्मच के करीब मैं यहाँ पर Garam masala ले लूँगी, उसको भी मैं इसी के अंदर ही डाल दूँगी। इन सब मसालों को हमने सब्जी के अंदर मिक्स कर लेना है। इन सब्जियों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैं इसके अंदर सोक किए हुए चावल डाल दूँगी, इसको भी मैं अच्छे से इन सब्जियों के साथ मिला लूँगी। अब चावल अच्छे सब्जियों के साथ मिल चुके हैं। इसके अंदर मैं चार गिलास के करीब पानी डाल दूँगी। दो गिलास मैंने चावल लिए हैं तो चार गिलास मैं इसके अंदर पानी डाल दूँगी। अब इसको हम ढक्कन लगाकर 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर छोड़ देंगे। अब 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन उठाकर देख लेंगे कि हमारा पुलाव बना है या नहीं। इसको अभी हम एक बार चला लेंगे। अभी थोड़ा सा पानी इसके अंदर है, इसको अभी हम दो मिनट के लिए और ढककर पकाएंगे। इसको एक बार हम हिला लेते हैं कि सारे चावल नीचे वाले ऊपर आ जाएं। अब हम इसको दो मिनट के लिए ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे। इसको हमने ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए छोड़ देना है। दो मिनट के लिए अब हम इसको छोड़ देंगे। अब दो मिनट हो चुके हैं। अब हम खोल कर देख लेंगे कि हमारा पुलाव बना है या नहीं। अब इसका ढक्कन उठाकर देखेंगे, ये चावल बिल्कुल पुलाव हमारा बनकर तैयार हो चुका है। इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल एक एक दाना बनकर हमारा पुलाव का तैयार हुआ है। अगर हम इसी मेज़रमेंट से बनाएंगे तो हमारे चावल कभी भी गिरेंगे नहीं और एक एक बिल्कुल दाना बनकर तैयार हो जाएंगे। दो गिलास चावल हैं तो चार गिलास इसके अंदर हम पानी डालेंगे। अगर आपको मेरा यह पुलाव पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। ऐसे ही मैं आपके लिए हेल्दी रेसिपी लेकर भी आगे आऊँगी। अगर आपको मेरा यह पुलाव पसंद आता है तो प्लीज़ इसे अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा। और यह खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है।